हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवोतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। भाइयों, राजस्थान के किसानों के लिए सरकार ने दे दी है खुशखबरी। जी हाँ भाइयों, आज से मूंग, उड़द, सोयाबीन और मूंगफली की समर्थन मूल्य पर सरकार खरीद के लिए ऑनलाइन पंजीकरण शुरू कर दिए हैं। यानी कि भाइयों, चार फसल है, मूंग, उड़द, सोयाबीन और मूंगफली। इन सभी को सरकार समर्थन मूल्य पर खरीदने के लिए, यानी कि किसान भाई अपने जो ये चार फसल है इनको समर्थन मूल्य पर बेच सकते हैं। लेकिन अब डायरेक्ट आप मंडी में नहीं बेच सकते, उससे पहले आपको ऑनलाइन पंजीकरण कराना पड़ेगा। तो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे इस पंजीकरण को कराने के लिए आपको क्या क्या करना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे और किस प्रकार कहां से आप ऑनलाइन पंजीकरण करा सकते हैं, उसकी बिल्कुल सुव्यवस्थित जानकारी इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो आराम से अंत तक एक बार जरूर सुनना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, बीच में से वीडियो काटना मत। तो भाइयों चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानकारी के अनुसार जयपुर राजस्थान में समर्थन मूल्य पर मूंग, उड़द, सोयाबीन और मूंगफली की खरीद के लिए ऑनलाइन पंजीकरण आज से शुरू कर दिए हैं। सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना ने बताया कि 319 केंद्रों पर मूंग, उड़द व सोयाबीन की 1 नवंबर से तथा 7 नवंबर से मूंगफली की खरीद शुरू कर देगी सरकार। मूंग के लिए 150, उड़द के लिए 60, मूंगफली के लिए 72 और सोयाबीन के लिए 37 केंद्र सरकार ने चिन्हित किए हैं, जिसमें गत वर्ष की तुलना में सरकार ने 19 अतिरिक्त केंद्र खोले गए हैं इस साल। आंजना ने बताया कि किसानों को किसी प्रकार की असुविधा नहीं हो, इसके लिए सरकार ने ऑनलाइन पंजीकरण भी शुरू किए हैं ई मित्र के माध्यम से। यानी कि भाइयों, आप ई मित्र के माध्यम से ऑनलाइन पंजीकरण करा सकते हो। सुबह ऑनलाइन पंजीकरण कराने का समय रखा गया है 9 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक। यानी कि भाइयों, आप ई मित्र पर जाकर 9 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक इन चारों फसलों का अगर आप किसान समर्थन मूल्य पर बेचना चाहते हो तो ऑनलाइन पंजीकरण करा दें। निर्धारित शुल्क देकर किसान अपना पंजीयन आज से ही करवा सकता है। सहकारिता मंत्री के अनुसार केंद्र सरकार मूंग को 3 लाख मीट्रिक टन, उड़द 96,000 मीट्रिक टन, सोयाबीन 3.54 लाख और मूंगफली 3.07 लाख टन की खरीद के लक्ष्य सरकार ने दिए हैं। यानी कि भाइयों, केंद्र से अनुमति मिलते ही इसकी खरीद शुरू कर दी जाएगी। फिलहाल आज से पंजीकरण शुरू हो गया है। सबसे बड़ी खुशखबरी यही है कि आज से आप ऑनलाइन अगर आपको फसल बेचनी है तो पंजीकरण जरूर करा दें। वहीं किसानों को फसल बेचने के लिए पंजीकरण करना अनिवार्य होगा। अगर आप नहीं कराया तो आपको समर्थन मूल्य पर फसल नहीं बेच सकते। पंजीकरण के अभाव में किसानों से समर्थन मूल्य पर खरीद संभव नहीं हो सकेगी। वहीं मुख्य सचिव डीबी गुप्ता ने बताया, दलहन और तिलहन खरीद की राज्य स्तरीय स्टीयरिंग कमेटी की बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि राज्य के किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर मूंग, उड़द, मूंगफली और सोयाबीन की 10.57 लाख टन खरीद के लिए प्रस्ताव सरकार को भेज दिए गए हैं, जिसके तहत किसानों के ऑनलाइन पंजीकरण की प्रक्रिया 15 अक्टूबर से शुरू हो जाएगी ऑनलाइन, जिसमें मूंग, उड़द, सोयाबीन की 1 नवंबर से तथा 7 नवंबर से मूंगफली खरीद प्रस्तावित हो जाएगी। यानी कि भाई 1 नवंबर से 7 नवंबर के बीच आप ये बेच सकते हो अपनी फसल ऑनलाइन। वहीं खरीद की 90 दिन की अवधि के लिए प्रस्तावित होगी, यानी कि आप 90 दिन तक ये खरीद अपनी जो फसल है बेच सकते हो ऑनलाइन पंजीकरण कराने के बाद। किसानों को शीघ्र भुगतान के लिए इसके लिए वेयर हाउस रिसिप्ट भी तत्काल नेफेड को भिजवाने की व्यवस्था सरकार कर रही है। वहीं अतिरिक्त मुख्य सचिव निरंजन के लिए आवश्यक कार्यशैली पूंजी व रिवॉल्विंग फंड उपलब्ध कराए जाएंगे, यानी कि तुरंत के तुरंत आपका हिसाब हो सके, किसान के रुपये दिए जा सकते हैं, तो उसके लिए सरकार फंड उपस्थित करा रही है, जिसमें नेफेड से राशि प्राप्त करने पर किसानों को शीघ्र भुगतान किया जा सकेगा। किसानों की अपनी उपज बेचने में किसी प्रकार की समस्या ना हो, इसलिए खरीद केंद्रों पर आवश्यकता अनुसार तोल कांटे लगवाए जाएंगे। इसके साथ ही पर्याप्त मात्रा में बारदाना उपलब्ध करवाया जाएगा। यानी कि भाइयों, आप खरीद केंद्रों पर जब अपनी फसल लेके जाओगे तो सरकार वहां पर सारी व्यवस्था रखेगी, तोल जो तोलने के लिए कांटा और यानी कि जो बारदाना है वो सर की सरकार की व्यवस्था खुद करेगी। वहीं आपको बताना चाहते हैं, पंजीकरण राजफेड की प्रबंध निदेशक सुषमा अरोड़ा ने बताया कि पंजीकरण के दौरान भामाशाह कार्ड नंबर, खसरा गिरदावरी और बैंक पासबुक यानी 3 डॉक्यूमेंट होने चाहिए आपके पास। ई मित्र पर जाते वक्त भामाशाह कार्ड नंबर और खसरा गिरदावरी नंबर और बैंक की पासबुक होनी चाहिए, तब जाकर आपका ऑनलाइन पंजीकरण होगा। वहीं भामाशाह कार्ड अगर आपके पास नहीं है तो ई मित्र वाला तुरंत आपका भामाशाह कार्ड का रजिस्ट्रेशन करेगा और एनरोलमेंट नंबर आपके भर दिए जाएंगे ताकि आपकी प्रक्रिया को पूरी कर सकें, जिससे किसान द्वारा बिना गिरदावरी के अपने पंजीयन करवाया जाएगा। उसका पंजीयन समर्थन मूल्य पर खरीद के लिए मान्य नहीं होगा जिसके पास भामाशाह कार्ड नहीं होगा। किसान पंजीयन कराते समय यह सुनिश्चित कर लें कि पंजीकृत मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। यानी कि भाइयों, मैं हर बार बताता हूं, अपने आधार कार्ड को बायोमेट्रिक करवा लें। बायोमेट्रिक अपडेट कराने से क्या होता है कि आपका आधार कार्ड नंबर आपके मोबाइल नंबर से कनेक्ट हो जाता है और जो मोबाइल नंबर आपके बैंक में दिए हुए हैं, तो भाइयों ये जरूर जांच कर लेना कि आपके मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से जुड़े हुए होने चाहिए। साथ ही बैंक खाता भामाशाह कार्ड से लिंक होना चाहिए, यानी कि आपका बैंक में भामाशाह कार्ड भी जुड़ा हुआ होना चाहिए ताकि जब पेमेंट आएगी आपके खाते में उसमें कोई परेशानी ना हो सके। तो सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन तो यह है कि अभी तक आपने अपने भामाशाह कार्ड को, आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से नहीं जुड़वाया है तो ई मित्र पर जाकर बायोमेट्रिक अपडेट करा लें अपने आधार कार्ड को, ताकि आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक खाते, आधार कार्ड और भामाशाह कार्ड इन सभी से जुड़ जाएगा बायोमेट्रिक अपडेट कराते ही। और आपकी जो पेमेंट आएगी जब आप फसल बेचोगे तो सीधे आपके खाते में तुरंत पेमेंट आ जाएगी अगर आपने भामाशाह कार्ड को बायोमेट्रिक यानी आधार कार्ड को बायोमेट्रिक अपडेट करा रखा है।
तो सभी किसान भाइयों के लिए खुशखबरी है, तुरंत ई मित्र पर जाएं और अगर आपके पास मूंग, उड़द, मूंगफली या सोयाबीन की फसल है तो उसको बेचने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण कराएं, क्योंकि जब आप समर्थन मूल्य पर अपनी फसल बेचोगे तो आपको लाभ ज़्यादा मिलेगा। क्योंकि जो मार्केट रेट होती है, जो ये बेचने वाले होते हैं मंडी के बिचौलिए, इनसे ज़्यादा रेट सरकार एक तय करती है और उसी पर खरीदती है। तो वो फिक्स रेट आपको अगर आप ऑनलाइन पंजीकरण के माध्यम से बेचोगे खरीद केंद्रों पर तो वो आपको डायरेक्ट मिल जाएगी आपके खाते में। तो भाइयों सभी किसानों से विनती है कि ऑनलाइन पंजीकरण कराएं ई मित्र पर जाकर सिंपल। तो भाइयों जैसे ही आप ये जानकारी सुनकर खुशी होंगे तो आपसे विनम्र विनती है वीडियो को शेयर कर दें, फेसबुक व्हाट्सएप सभी जगह। वीडियो के नीचे एक तीर का निशान होगा, उस पर जाकर शेयर का ऑप्शन है, वो वहां से शेयर कर दें। फेसबुक व्हाट्सएप अपने दोस्त यारों के पास, किसान भाइयों के पास, अगर आपके रिश्तेदारी में कोई भी है, ताकि वो भी अपनी फसल को ऑनलाइन पंजीकरण कराकर बेच सके और उसका उचित रेट पा सके। इसलिए वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं ऐसी ही नई वीडियो पाने के लिए, या फिर आपका कोई भी कमेंट हो इससे रिलेटेड कुछ भी पूछना चाहते हो तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स होता है, उसमें तुरंत कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, ताकि हम आपके उसकी समस्या पर दूसरी वीडियो बना सकें। इसलिए भाइयों कमेंट जरूर करना, आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हो, आपका नाम और आपकी समस्या। और भाइयों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं नई वीडियो के लिए, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ जाएं, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि मैं अन्य कोई भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले पहुंच जाएगी आपके पास। तो वीडियो में आज कितना ही भाइयों, जय हिंद जय भारत।